फटाफट से स्टार्ट करें एक न्यू चैप्टर। और न्यू चैप्टर आ, पहली क्लास में तो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम किस में चले जाता है, कॉन्सेप्ट को समझने में, उसके बाद फिर हम कर पाते हैं। तो देखो सबसे पहले हमारा ये preference share redemption, issue preference share हमारे सिलेबस में नहीं है और उसका होना भी नहीं चाहिए क्योंकि कोई एंट्री नहीं है। रिडम्पशन, तो रिडम्पशन का मतलब पहले क्या होता है बताओ। रिडम्पशन का मतलब होता है कि अपना शेयर, अपना का मतलब जो कंपनी का है, अपना शेयर वापस खरीदना, खरीदना मतलब हमने फैसला किया कि जो शेयर्स हमने इशू किए थे उस शेयर्स को वापस खरीद के, जब इशू किए थे तो हमने आपसे पैसे लिए थे और हम अब आपके पैसे लौटा रहे हैं और अपने शेयर को वापस ले रहे हैं। तो इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है सर? रिडम्पशन बोला जाता है। अब प्रेफरेंस शेयर क्या है सर और आपका प्रेफरेंस शेयर क्या है, तो एक बार छोटा सा कॉन्सेप्ट एक बार बना लेते हैं। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल एक कंपनी है एक्स वाई जेड लिमिटेड, एक कंपनी है that is X Y Z limited company है। अब इस कंपनी ने क्या किया, इस कंपनी ने शेयर इशू करे, बिल्कुल करें। अब यहां पे दो टाइप के शेयर इशू करें, दो तरीके के पर्सन है यहां पे, एक पर्सन ये है और एक पर्सन ये है, दोनों को शेयर दिए, ठीक है। अब शेयर्स जो है वो इसको भी मिला शेयर्स, अगर मैं शेयर्स की बात करूं वो इसको भी मिला शेयर, एक तो इसको मिल गया शेयर और दूसरी बात करूं तो इसको भी शेयर मिल गया। अब भैया इन दोनों ने शेयर क्यों खरीदा? इसका शेयर खरीदने का पर्पस था कि इन्वेस्टमेंट करे, और इसका पर्पस क्या था, इसका भी इन्वेस्टमेंट करे। सर इन्वेस्टमेंट क्या होता है? इन्वेस्टमेंट का मतलब हम कहीं पैसे लगाएं और ऊपरी इनकम हो। अब इन्वेस्टमेंट दोनों का ही पर्पस है और दोनों ने एक ही कंपनी में लगाया। अब कंपनी का मुनाफा मान लेते हैं कि इसने दस शेयर खरीदे दस रुपए के हिसाब से इसने सौ रुपए लगाया कंपनी में, इसने भी दस शेयर खरीदे और दस रुपए के हिसाब से इसने सौ रुपए, इसने भी कंपनी में, दोनों ने सौ सौ रुपए लगाए। कंपनी का जो मुनाफा हुआ वो हुआ मान लेते हैं कि पाँच सौ रुपए। तो हालांकि देखा जाए तो यहाँ इसके पास भी दस शेयर, इसके पास भी दस शेयर, लेकिन इसके शेयर्स का कुछ स्टाइल अलग है। यहाँ पे लिखा गया पांच परसेंट, तो पांच परसेंट लिखा गया तो इसका मतलब हो गया कि भैया तुम्हें पांच परसेंट का इस जो भी प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट नहीं, जितना भी तुमने वैल्यू इन्वेस्टमेंट किया है इसका पांच परसेंट तुम्हें मिल जाएगा डिविडेंड के फॉर्म में। तो यानी पांच रुपए इसको दे दिया जाएगा डिविडेंड। उसके बाद हम इस पांच सौ में से पांच को माइनस करेंगे, बचे कितने चार सौ, और ये जो चार सौ पिचानवे रुपए बचे हैं, चार सौ पिचानवे ये बांट देंगे इन लोगों में, तो इन लोगों को मिलेगा फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव, यानी इन सभी को कितने मिले फोर्टी नाइन पॉइंट, और इसको मिले कितना पांच रुपए। तो यही फर्क है हमारा प्रेफरेंस शेयर में और इक्विटी शेयर में। प्रेफरेंस शेयर में पहले पैसे किसको दिए जाएंगे, जिस शेयर होल्डर का एक फिक्स परसेंटेज पहले से तय हो चुका है। और इक्विटी शेयर कौन से होते हैं, बचा खुचा लास्ट में मिलता है, तो बचा खुचा भैया ज्यादा भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। मान लो यहीं पे प्रॉफिट मेरा सिर्फ पांच ही रुपए होता तो इसको तो कुछ मिलता ही नहीं, बेचारे को जीरो ही मिलता, और इसको मिल जाता है इसका हिस्सा। तो ये फर्क है हमारा प्रेफरेंस शेयर। हमने सभी को शेयर दिया। लॉ, लॉ क्या कहता है, यानी सीएलबी की बात करें, लॉ कंपनी लॉ बोर्ड यानी आरओसी सीएलबी क्या कहता है, बोलता है भैया किसी भी व्यक्ति को आपने शेयर दिए हैं तो ये आपका कैपिटल है। मैंने बोला बिल्कुल ठीक है, कैपिटल है, यानी इसको भी शेयर दिए ये भी कैपिटल है, बोला गया बिल्कुल ठीक, ये भी कैपिटल है और ये भी कैपिटल है। लेकिन जब कैपिटल है तो अगर आपने कैपिटल इशू किया है, कैपिटल बिजनेस में लगाया है, और आप इस बिजनेस में से कैपिटल को घटाते जाओगे, कैपिटल को इसमें से बिजनेस से निकाल दोगे, तो आपका बिजनेस बचेगा कहाँ? आपका बिजनेस तो खत्म, क्योंकि आपका बिजनेस तभी तक है जब तक आपका उसमें कैपिटल है। तो जो कैपिटल हम अगर वापस खरीद लेते हैं तो हमारा कैपिटल रिड्यूस हो जाता है उस केस में। तो लॉ कहता है कि आप अपने शेयर्स को कभी वापस लाइफ में खरीद ही नहीं सकते, लेकिन कुछ कंडीशंस हैं कि आप शेयर्स को खरीद सकते हो विद कंडीशन। तो अगर आपने ये वाला शेयर लिया, इसे इक्विटी है, अगर ये वाला शेयर आप वापस खरीदते हो तो उसको बोलेंगे हम बाय बैक, क्योंकि ये इक्विटी है। और यही वाला शेयर आप वापस खरीदोगे तो इसको बाय बैक की जगह पे हम नाम क्या देंगे सर, रिडम्पशन। तो पहले तो वर्ड देखो, वर्ड दोनों एक ही है, अपने शेयर्स को खरीदना। इक्विटी शेयर को अगर हम वापस खरीदेंगे तो क्या बोला जाएगा, बाय बैक। बाय बैक के नाम से इसके बाद वाला चैप्टर बाय बैक है, हम बाय बैक पढ़ेंगे चैप्टर, ठीक है ना। अभी फिलहाल कौन सा चल रहा है, redemption of preference share. पहले ऐसा होता था, अब redemption of preference share में कंपनी बोलती है कि भैया फिक्स रेट का डिविडेंड ना हमें कई बार गलती पड़ जाती है, हम ना गलत फहमी में इशू कर देते हैं, ज्यादा जानकारी नहीं होती है, तो हमें हर साल इसको डिविडेंड देना है, कंपनी प्रॉफिट कमाए तब भी देना है, लॉस कमाए तब भी देना पड़ता है इनको कई बार। तो कंपनी ने बोला भैया आज के बाद कोई भी ऐसा प्रेफरेंस शेयर नहीं इशू हो सकता जो कि रिडीम ना हो, मतलब रिडीम करना कंपलसरी कर दिया गया, मैंडेटरी। तो हर एक प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करेंगे तो रिडीम करेंगे तो मान लेते हैं इसके रिडीम करूँगा तो इसके मुझे सौ रुपए का देना है पैसे, तो ये सौ रुपए जो मुझे इसको देना है उस पैसे का इंतजाम कहाँ से होगा? और आपका कुछ ऐसा लॉ, ऐसा कुछ रूल एंड रेगुलेशन बनाओ, क्योंकि अगर मैं सौ रुपए कम करूँगा, अगर मान लो मैं इसको कम करूँगा तो मेरा कैपिटल क्या हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो कुछ ऐसा रूल बनाओ कि कैपिटल भी ना घटे और पेमेंट भी हो जाए, यानी शेयर्स भी की वापस खरीद लें और कैपिटल भी ना घटे। तो इसको लॉ ने बहुत अच्छे तरीके से बताया, जो कि हम आगे जनरल एंट्री में देखेंगे। इस यहाँ तक हमने क्या देखा सर, प्रेफरेंस शेयर क्या होता है, और यहाँ तक क्या बताया मैंने, redemption of preference share क्या होता है, और आपको इक्विटी के लिए क्या लगाते हो, बाय बैक। इसके कुछ कंडीशंस हैं जो कंडीशंस आपको सेक्शन 55 के देखने चाहिए। कंपनी लॉ के कुछ कंडीशन है सेक्शन 55 के, जो कि आपको पता होना बहुत जरूरी है। चलिए सर क्या कहता है सेक्शन 55। सेक्शन 55 किस चीज का सेक्शन है सर ये 55, कौन सा कलर ये ले लेते हैं। सेक्शन 55 कंपनीज एक्ट 13 प्रोवाइड that, क्या प्रोवाइड करता है, no issue of irredeemable preference share. Irredeemable मतलब मैं आपसे पैसे लूँ और मैं बोलूं आपको जीवन में पैसे वापस नहीं दूँगा, डिविडेंड हर बार लेते रहो, तो लॉ ने मना कर दिया। पहले था ये कि इररिडीमेबल प्रेफरेंशियल इशू नहीं, लेकिन इक्विटी हो सकता है, ठीक है। आगे नो कंपनी लिमिटेड, अगर कोई भी कंपनी लिमिटेड बाय शेयर्स है, ये सारी बातें हम बाद में करेंगे, मैं सिर्फ मोटी मोटी बातें बताऊँगा। दूसरा, भैया आपको वापस खरीदना ही है तो 20 साल के अंदर अंदर खरीद लेना है, ऐसा नहीं कि भैया मैं वापस आपने खरीदने को नहीं बोला, मैं चलो 150 साल बाद आपसे खरीद लूँगा, तो ये तो नहीं बनेगा। तो आपके ऊपर कंडीशन लगा दी, आपको प्रेफरेंस शेयर खरीदना ही खरीदना है वापस, कितने टाइम में खरीदना है, 20 साल के अंदर अंदर, ठीक है ना। ये आपके ना थ्योरी में भी सेक्शन 55 देखोगे तो लॉ में एज इट इज यही लिख के आना होता है और कुछ भी नहीं लिखना होता। इसके बाद कहता है third point, redemption exceeding 20 year but not exceeding 30 year. कुछ ऐसे स्पेशल चीजें हैं जिसके लिए 20 साल की जगह पे 30 साल रख दिया गया है। जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का काम करती है। इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब ऐसी कंपनीज जिसका काम फ्लाईओवर बनाना, ब्रिज बनाना, पावर ग्रिड बनाना, ये सारी चीजें काम है, तो उनके लिए थोड़ा सा रियायत दे दिया गया, भैया तुम्हारे शेयर को रिडम्पशन करने का समय सीमा बढ़ा के कितना कर दिया गया, 20 से 30, बाकी सबके लिए क्या है, 20 है। वही कह रहा है कि redemption exceeding 20 but not exceeding 30 year, the first proviso. Proviso का मतलब होता है अपवाद, एक्सेप्शन को प्रोविजो बोलते हैं लॉ में। लॉ में जब पढ़ोगे ना तो उसको क्या बोलेंगे हम, एक्सेप्शन को प्रोविजो बोलेंगे। आगे इनकम टैक्स में पढ़ोगे आप। द फर्स्ट प्रोविजो सेक्शन कहता है 55, permitted that issue of preference share of a period exceeding 20 year to the finance company और infrastructure company specific schedule number 6 company 2013 के अंदर जो बातें यहाँ पे लिखी है वो।
आगे क्या कहता है सर, रूल कंपनी, कंपनी का रूल क्या है कि जो शेयर कैपिटल है, डिबेंचर है, रूल 2014 अप्लाई, अप्लाइड होता है, जो कि 30 साल के वाली बात कहता है। अगर 30 साल आप करते हो तो provide that the such preference share not more than 30 year, जो नहीं होगा, every year 10% such preference share beginning from, ये बस सिंपल सी बातें बताइए परसेंटेज, बाकी आपको 1 2 और 3 पॉइंट याद रखना है। पहला पॉइंट क्या था सर कि आप प्रेफरेंस शेयर इररिडीमेबल नहीं होगा। दूसरा, कब कितने साल में वापस खरीदने, 20, लेकिन कुछ कंपनी में 30 साल भी हो सकता है। आगे कंडीशन फॉर रिडम्पशन, रिडम्पशन के क्या-क्या कंडीशंस हैं और भी देखते हैं। कहता है कि 55, सेक्शन 55 याद रखना, section 55 required preference share redeem only the following condition satisfy. अगर ये सारी कंडीशन करोगे तभी आप प्रेफरेंस शेयर को खरीद सकते हो, नहीं तो भैया बैठे रहो। लेकिन फिर सर अगर 20 साल से ऊपर हो गए तो पेनल्टी देते रहो, यानी आपको सारे कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा। क्या कंडीशन है पहला, क्योंकि कम कंडीशन इसलिए लगाया लॉ ने क्योंकि अगर ये कंडीशन नहीं लगाता तो ऐसे सिचुएशन में हमारा कैपिटल घट रहा था तो उसको घटने से रोकना था। अभी मैं बैलेंस शीट बना के भी समझाऊँगा क्या ऐसा पंगा है यहाँ। तो बोला गया कि sir such share must be fully paid up, आप रिडीम करोगे उसी का जो कि क्या होगा, fully paid up. Any premium payable on redemption of such share shall be provide out of the profit out of the company security premium. कोई भी प्रीमियम अगर देते हो, यानी 10 वाले शेयर के बदले मैं अगर 12 रुपए दे रहा हूं तो जो 2 रुपए का प्रीमियम दिया जा रहा है प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, उसके लिए हम यूज कर सकते हैं प्रॉफिट का भी और सिक्योरिटी प्रीमियम का भी। आगे क्या कहता है, where the shares redeem out of the distribution, जो कि हमारा डिविजुअल प्रॉफिट होता है जो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, फेस नॉमिनल वैल्यू आपको कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व अकाउंट में बनाना पड़ेगा। एक जितना भी आपको रिडम्पशन करना है आपको एक सीआरआर क्रिएट करना ही करना मैंडेटरी है, और वो किससे सीआरआर मैंडेटरी क्रिएट करोगे, अपने डिविजुअल प्रॉफिट। और इसका मतलब चलो आगे और भी बात करेंगे। The amount credit in the capital redemption reserve utilise by the company, और इस पैसे का जो आपने पैसा इस्तेमाल किया है इस पैसे का आप इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ बोनस इशू करने में कर सकते हो, बाकी किसी काम में नहीं कर सकते। साफ साफ लिखा हुआ है, thus the capital redemption reserve account can not apply the making the partly paid up share fully paid up, इसमें भी नहीं हो सकता, जो कि अभी बोनस में हमने देखा था। ठीक है, इसके बाद कुछ इसके पॉइंट्स वगैरह गिवन है, जो चीजें मैं बताता जा रहा हूं वही चीजें यहाँ पे लिखी हुई है सर। आगे आ जाइए सर।
आगे पॉइंट क्या कहता है, सेक्शन को एनालिसिस करें तो क्या कहा, कहा गया कि भैया रिडम्पशन किसका होगा, fully paid up preference share. Source, source का मतलब पैसा कहां से दोगे, पैसे होने के लिए पॉइंट भी तो होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको प्रॉफिट जो होगा डिविजुअल, यानी जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट है फ्री प्रॉफिट उससे, और प्रोसीड्स ऑफ फ्रेश इशू, आप नए शेयर को इशू करिए और वहां से पैसे का इंतजाम कर लीजिए, पैसा ही तो देना है। और कई बार हम अपने एसेट्स को भी बेच के पैसे का इंतजाम कर सकते हैं। Out of combination of both, या तो दोनों से भैया थोड़े से फ्रेश इशू, थोड़े से इससे, साइज थोड़ा सा रिड्यूस कर दें इसका, नहीं विजुअल है तो चलिए सर ठीक है। प्रीमियम ऑन रिडम्पशन, जो हम रिडम्पशन करेंगे उसके प्रीमियम के लिए हम क्या करेंगे, redeem preference share either at par और बिफोर, उसको हम प्रीमियम यूज कर सकते हैं। अभी मैं प्रैक्टिकली कराऊंगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चंस भी है, क्वेश्चन से पहले ना मैं आपको पहले कुछ फंडा समझा देता हूं जो कि आपको समझ में आना चाहिए। ऐसा लॉ बना क्यों है भैया? जब लॉ लिखा जाता है तो बहुत सारी बातें को सोचा जाता है फिर लिखा जाता है। अब समझिए ये लॉ क्यों बनाया ऐसा, ऐसा क्या समस्या आई कि लॉ बनाना पड़ा और कंडीशन डालना पड़ा। ये हमारी एक पुरानी वाली बैलेंस शीट बना के दिखा रहा हूं जो कि आपके समझ में आ जाए, और कुछ इसमें अपने मर्जी से कोई भी डाटा मैं लिख देता हूं इसमें। ये लाइबिलिटी है और ये एसेट्स है, ठीक है ना, ये लाइबिलिटी है और ये एसेट्स है। जो लॉ बनाने वालों की मंशा यानी उनकी जो इच्छा थी वो क्या थी। सबसे पहले उन्होंने लिखा इक्विटी शेयर कैपिटल 5 लाख, फिर लिखा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल 3 लाख, फिर लिखा इसने जनरल रिजर्व, फिर क्या लिखा जनरल रिजर्व 2 लाख, फिर लिखा सिक्योरिटी प्रीमियम 1 लाख, ठीक है, फिर लिखा इसने क्रेडिटर 6 लाख, फिर लिखा डिबेंचर 4 लाख, ठीक है। इस तरीके से इन्होंने टोटल किया तो टोटल देखा जाए तो कितने, 5 3 8 2 10 11 और 10 21 लाख। फिर इधर इन्होंने लिखा एसेट, एसेट्स 5 लाख, फिर लिखा कैश 2 लाख, और फिर लिखा इन्होंने कैश के बाद फिर लिखा इन्होंने स्टॉक 8 लाख, और बाकी डाल दिया प्रीपेड एक्सपेंस या डेटर डाल देते हैं, डेटर।
डेटर कितने हो गए टोटल? दस, पाँच, पंद्रह और इक्कीस में छः। ये आपके सामने एक सुंदर सी छोटी सी बैलेंस शीट हमने बना ली है, ठीक है। अब इस बैलेंस शीट में पता है कि दो पर्सन ऐसे हैं जो बहुत घबरा सकते हैं। ये दोनों व्यक्ति जो है ये वो है जो आउटसाइडर है, बाहर वाले, और ये जो है अगर इसके अंदर मैं मालिक को निकालूं कि मालिक का इसके अंदर क्या है, जो मालिक है वो ये है, दिस इज ऑनर, ये ऑनर है। तो ऑनर का देखा जाए तो टोटल दस लाख ही पैसा फंसा हुआ है बिजनेस में। सिक्योरिटी प्रीमियम ऑनर का थोड़ी ना होता है, वो तो बाहर वालों से हम रिसीव करते हैं, ठीक है। ऑनर का क्या है, जो इक्विटी शेयर लगाया है, दूसरा जो प्रेफरेंस शेयर में पैसा लगाया, तीसरा जो प्रॉफिट कमाया है और वो जनरल रिजर्व के अंदर आ गया है। तो ऑनर का आप देखो तो यहाँ दस लाख है, जबकि आउटसाइडर का अगर आप देखो तो उसका भी क्या है हमारा लगभग लगभग दस लाख है। थोड़ा सा मैं एग्जाम्पल चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा, और थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। इसको दस की जगह पे यहाँ पे एक लगा देते हैं तो ये हो जाएगा हमारा इकतीस लाख, और सर यहाँ पे भी कर देते हैं इकतीस लाख, इसको कर देते हैं सोलह, ठीक है ना, बस एक एक बढ़ा दिया मैंने। अब नाव देखा जाए तो मालिक का पैसा जो है यहाँ पे लगा हुआ कितना लगा हुआ है बताओ, ऑनर का पैसा कितना लगा हुआ है, दस लाख है, और बाहर वालों का पैसा कितना लगा हुआ है, चौदह और छह बीस लाख है। अगर ये ऑनर अपनी कैपिटल को यहाँ से खींच के निकाल ले, जैसे मान लो एक ऑनर है, आ, उस ऑनर को पता चल गया भैया कंपनी बहुत बर्बाद होने वाली है, कंपनी की हालत बहुत बेकार है, तो भैया आज अगर मैं कंपनी को बेच भी दूं तो समझ मान के चलो इनके पेमेंट फिर भी नहीं कर सकता मैं। क्यों नहीं कर सकता, इसके अंदर डेटर भी बहुत सारे बेड डेट्स होंगे, इंटरनली पता चल गया, स्टॉक भी ऐसे होंगे जो खराब हो चुके होंगे, तो बहुत सारी कमियां हैं। ये किसको पता चल गया? तो ऑनर यहाँ पे चालाकी कर सकता है। क्या चालाकी कर सकता है ऑनर, कि यार अपने अपने पैसे निकाल ले और बाहर में जाने, जब डूबेंगे तो ये दोनों डूबेंगे, और जब ये मांगने आएंगे तो एक सिंपल सा फंडा बोल देंगे बैंक करप्ट हो गए, इंसॉल्वेंसी हो गए, हमारे पास पैसे नहीं है तो कहाँ से दें। तो यानी लॉ कहीं ना कहीं इसको डिफेंड कर देगा इस केस के अंदर और बोलेगा भैया सेपरेट एंटिटी, मैं अलग बिजनेस अलग, बिजनेस डूबी है बिजनेस से मांग पैसे जाके तू, ठीक है। तो यहाँ पे अब ये अपने शेयर्स को ना खरीद पाए, अपने शेयर्स को खरीद ही ना पाए, तो लॉ ने बोला कि भैया तू अपने शेयर को नहीं खरीद सकता। तो फिर लोगों ने बोला भैया अब हम अपने शेयर्स को नहीं खरीद सकते, लेकिन फिर यहाँ पे बड़ी दिक्कत है, कई बार हमारे शेयर के वैल्यू को बहुत डिग्रेड कर दिया जाता है, शेयर के प्राइस डाउन हो जाते हैं, जिससे हमारा मार्केट कैप नुकसान हो जाता है।
लॉ ने, और फिर आप बोल रहे हो प्रेफरेंस शेयर आपका रिडीमेबल नहीं हो, इरिडीमेबल नहीं होगा, यानी आप इसको खरीदने के लिए भी बोल रहे हो और बोल रहे हो इसे खरीद भी नहीं सकते, तो हम क्या करें? बोला देखो खरीदने के लिए बोल रहे हैं लेकिन कैसे नहीं खरीद सकते हम आपको समझाते हैं। आपके ये 10 लाख छेड़ने नहीं चाहिए, 10 लाख का कॉम्बिनेशन 10 लाख ही होना चाहिए ऑलवेज। बोला एक काम करो, देखो आपको प्रेफरेंस शेयर कितने हैं, आपके प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने हैं सर? 3 लाख। आपको 3 लाख खरीदने हैं ना, तो 3 लाख के लिए सबसे पहले आपको जितने पैसे फ्री रिजर्व में है, ये वाला तो आपका पैसा नहीं है, जितना पैसा फ्री रिजर्व में इस पैसे को उठा के भेज दो आप कहाँ, सीआरआर में। सीआरआर में भेजो तो कितना भेज सकते हैं? 2 लाख। और आपको 1 लाख की जो शॉर्टेज पड़ रही है, 1 लाख के लिए आप एक काम करो, फ्रेश इशू कर दो, मतलब नए शेयर इशू कर दो। ऐसे तो कर ही सकते हो ना, पलटी तो मार ही सकते हो। तो अब फ्रेश इशू हो गया। तो अगेन अगर देखा जाए हमारा यहाँ पे सिचुएशन, तो हुआ यूँ कि ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट तो यहाँ से चला गया, ये तो जीरो हो गया, कट गया। लेकिन यहाँ पे एक और फ्रेश इशू आ गया, कुछ भी इक्विटी चाहे प्रेफरेंस कुछ भी आ गया, मान लो इक्विटी आ गया, तो यहाँ पे एक और आ गया कितने रुपए का, ऑनरशिप कितने की रह गई, 2 और 6, 8 की रह गई, 2 का फिर भी डेफिशिएट हो गया। बोला भैया जो ये सीआरआर है ना, इसका सिर्फ एक ही काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हो पूरे जीवन में, वो भी किस लिए, बोनस। तो जैसे बोनस इशू को इशू करोगे तो फिर से कौन आ जाएँगे, शेयर होल्डर ही आ जाएँगे वापस। तो यानी इसको सीआरआर को भी यहीं पे कनेक्ट करो आप, ये भी हमारा जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया। सीआरआर इसके जगह पर रिप्लेस कितने से होगा, 2, और ये कट जाएगा और 2 लाख आ जाएगा। तो ऑनर फंड जो है वो कम तो हुआ ही नहीं ना, 10 का 10, ऑनर फंड तो प्रेफरेंशियल रिडीम हो गया, ऑनर फंड कम नहीं हुआ। लेकिन सर सीआरआर में तो पैसा गया, तो सीआरआर कहाँ यूज करोगे, एक ही जगह तो यूज करने के लिए आपको बोनस इशू ही करना पड़ेगा। तो यानी एक तरीके से आपने उसके शेयर को रिडीम भी कर लिया और अपने जो ओनर के फंड को क्या करके रखा है यहाँ पे, मेंटेन करके रखा है यहाँ पे। पहले ये देखिए, समझ में आ रही है बात आपको? अब यानी आप जब कभी भी प्रेफरेंस शेयर को रिडीम करोगे तो आपको दो चीजें फॉलो ही फॉलो करनी पड़ेगी। फिर प्रेफरेंस शेयर कर लो, चाहे आप फ्रेश इशू इक्विटी शेयर कर लो वापस लेना, दो काम। आपको उतने वैल्यू का या तो सीआरआर बना दो, अगर उतने वैल्यू नहीं मिल पा रहा है तो बाकी का आपको फ्रेश इक्विटी करना है। फ्रेश क्या करना है सर, दो ही चीजें इशू कर सकते हो, या तो आप इक्विटी शेयर इशू करो या फिर आप प्रेफरेंस शेयर। डिबेंचर मत करना, डिबेंचर तो इस कैटेगरी में आ जाएगा आपका। अगर हमने फ्रेश डिबेंचर इशू करा वो तो इस कैटेगरी में आ गया, तो ऑनर फंड तो हिल गया हमारा, समझे बात। तो यहाँ पे ये लॉ ने यहाँ पे दिमाग लगाया कि भैया आप रिडीम करो, लेकिन इसके लिए आपको ये काम करना पड़ेगा। यानी रिडम्पशन से पहले आपको कुछ अकाउंटिंग एंट्री और अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। आपको क्या बनाना पड़ेगा रिडम्पशन से पहले, एक सीआरआर बनाना पड़ेगा। सीआरआर बनाने के लिए पैसा कहाँ से आएगा आपका, ऑलवेज फ्री रिजर्व। क्या सीआरआर बनाने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल हो सकता है? जवाब नो सर, नो, इस्तेमाल हो ही नहीं सकता, क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम ऑलरेडी आप बोनस शेयर के लिए कर सकते हो, सीआरआर के लिए नहीं कर सकते। क्या सिक्योरिटी प्रीमियम का पेमेंट करने के लिए किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है सर।
सर जनरल रिजर्व को क्यों कट किया? जनरल रिजर्व इस्तेमाल हो गया ना, देखो मैंने सीआरआर दो लाख का बनाया, ठीक है समझो, तो दो लाख का कहां से सीआरआर बनाया, ये जनरल रिजर्व ही तो उठा के करा, तो जनरल एंट्री क्या हो जाएगा आप सोचो। अब मेरे को जनरल एंट्री बता दो, मैं इस जनरल रिजर्व को इस्तेमाल करके एक सीआरआर बना रहा हूं, तो जनरल एंट्री कुछ ऐसा नहीं हो जाएगा, जनरल रिजर्व खत्म हो गया डेबिट, और एक और नया क्रिएट कर लिया दैट इज सीआरआर, तो दो लाख दो लाख। सोचो एंट्री, एंट्री तो यही बनेगा ना, जनरल रिजर्व यहां से उठा के इस्तेमाल, तो लाइबिलिटी को इस्तेमाल यानी डेबिट, और उसके बाद हमारा एक न्यू हमने रिजर्व क्रिएट कर लिया, और रिजर्व क्रिएट का मतलब लाइबिलिटी बनाओ तो क्रेडिट में कर दिया दैट इज सीआरआर। बताइए कोई डाउट यहां तक? यहां तक समझ में आ रही है बात आपको? यहां तक हर एक बच्चों को क्लियर है क्या? नेहा आपको समझ में आ गया यहां तक? कट क्यों किया आपने पूछा था, यहां तक सभी को समझ में आ गया कि क्यों ये लॉ बना है? हमारे पास गया आया है कहां preference शेयर, जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, जीरो हो गया, क्यों? पांच और एक छह, और सीआरआर में कितने हैं दो आठ, और एक लाख पहले कितने थे पांच तीन आठ दो दस, तो दो लाख प्रेफरेंस शेयर एक लाख, एक फ्रेश इशू कर दिया ना, नहीं फ्रेश इशू तीन होंगे, कितने होंगे एक मिनट रुको, तीन लाख दो लाख सीआर, तो ये दो, तो ये क्यों भूल रहे हो, ये दो है छह दो आठ, दो लाख रुपए, हाँ दो लाख रुपए किधर चले गए मेरे, इसको तो वापस उठा के डाल दिया, इसको फ्रेश इशू में डाल दिया, हाँ तो पूरा ही तो यूज करना है, तीन लाख मैंने इंतजाम कर तो दिया। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जनरल रिजर्व यूज होके हटके इसके जगह पे सीआरआर आ गया, और हमने फ्रेश इशू कितने का कर दिया एक लाख, यानी दो और तीन ये रह गया, ये रह गया जनरल रिजर्व। नहीं फिर बोनस इशू भी तो करेंगे हम सीआरआर को फ्यूचर में, ऐसे ही मैं कह रहा हूं कि हमारा सीआरआर आ गया, सीआरआर को फिर फ्यूचर में हम बोनस इशू के फॉर्म में भी तो यूज करेंगे, तो दो लाख हमारा फिर बोनस इशू से भी आ जाएगा, ठीक है ना। सर एक बार स्टार्टिंग से समझा दो। स्टार्टिंग से हम यही बात कर रहे हैं कि भैया आपको, चलो और थोड़ा सिंपल सिटी सिंपलिसिटी में आ जाते हैं। स्टार्टिंग से हम क्या बात कर रहे हैं, स्टार्टिंग से बात कर रहे हैं कि आपको रिडम्पशन करना है किसका, ऑफ प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। इसको रिडम्पशन करने के लिए आपको सोर्स कौन सा लेना है, तो इसको रिडम्पशन करने के लिए सोर्स यानी पैसा कहां से लोगे, तो नंबर वन आप या तो फ्री रिजर्व ले लो, या फिर नंबर दो आप क्या ले लो सर, फ्रेश इशू। नंबर थ्री दोनों का कॉम्बिनेशन ले सकते हो, जो कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है आपके कंडीशन में। कहता है सोर्स क्या होना चाहिए, पहला कहता है द नॉमिनल फेस वैल्यू, और फेस वैल्यू के बराबर होना चाहिए, प्रीमियम वगैरह नहीं। Nominal face value redeemable preference share can be redeem either out of divisible profit और फ्री रिजर्व और फ्रेश प्रोसीड्स। आगे कहता है बोथ केसेस में हो सकता है, और दोनों केस में आपको एक सीआरआर क्रिएट करना ही करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास दो सोर्सेस है। एक मैं बहुत बेसिक सा क्वेश्चंस ले लेता हूं एग्जांपल में कि मान लो हमारे पास टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है दस हजार और इसको रिडीम करना है, और हमारे पास जनरल रिजर्व में दो लाख रुपए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला काम हमें बनाना पड़ेगा सर क्रिएट सीआरआर। तो सीआरआर क्रिएट करेंगे कितना सर, दस हजार शेयर है और एक शेयर मान लेते हैं कि हमारा दस रुपए का है, तो यानी एक लाख का, तो एंट्री होगा हमारा जनरल रिजर्व टू, पहली एंट्री, ये सोर्स हो गया, ये क्या हो गया सोर्स, यानी कितने हो जाएंगे सर एक लाख, और हमारे पास जनरल रिजर्व में अप्रोप्रिएट अमाउंट तो है ही है, ठीक है। बीइंग क्या लिखेंगे, CRR create out of general reserve. Clear है सर ये। दूसरी एंट्री क्या करवाओगे सर, दूसरी एंट्री करेंगे, अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुला लो कि ले भाई अपना पैसा ले जा, तो बुलाने का मतलब ड्यू, तो हम क्या करेंगे सर, हम करेंगे preference share capital account debit, अगर दस परसेंट है तो दस परसेंट लगा दो, और टू आ जाओ भाई, कौन, प्रेफरेंस शेयर होल्डर आ जाओ। समझना बातों को, मैं रफली थोड़ा सा, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूँ, लेकिन होना यही है। कितने को बुलाएंगे सर, एक लाख आ जाओ, being preference share holder amount due, समझे। अब बुला लिया, अब उसके बाद पैसे भी देने पड़ेंगे, तो पैसे देने के लिए क्या करेंगे सर हम, प्रेफरेंस शेयर होल्डर टू क्या करना चाहिए, बैंक। ये हो गया हमारा प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन की जर्नल एंट्री, सिंपल में हम बोले तो। अब प्रीमियम आ गया तो प्रीमियम के हमें थोड़ी सी बस आगे पीछे करना पड़ेगा। कब तक है क्लास, कब तक, अभी दस पंद्रह मिनट रुक जाओ, पहले एक दो क्वेश्चन कर लें।
ये है हमारा प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाने की, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को बुलाने की कि अपने पैसे ले जाओ भाई, और ये है पैसे, भाई पैसे मिल गए तुम्हें, काम खत्म हो गया, रिडम्पशन हमारा। अब अगर हम इसको प्रीमियम पे रिडीम कर रहे हैं तो उसकी कहानी अलग आ जाएगी थोड़ी सी, ठीक है ना। एक क्वेश्चंस आपके दे रखे हैं यहाँ पे, देखो, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन में क्या कहता है कि अंकित लिमिटेड फोरफिटेड 2000 इक्विटी शेयर, 100 रुपए का एक है, 80 इसने दे दिया था और इसको री इशू कर दिया 1800 रुपए एट 90 फुल्ली पेड अप। अरे ये तो रिडम्पशन का हुआ ही नहीं। Which can be utilize some purpose of the redemption, ये नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे इशू, ये नॉर्मल फोरफीचर का हो गया, ठीक है, ये तो नहीं करना। अरे इसके क्वेश्चंस कहाँ गए? पहले मुझे लगता है और आपको मैं अपने कुछ एक अपने एग्जाम्पल करा दूं, ठीक है, तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। एग्जाम्पल नंबर 2 देख लो। मैंने कहा कि मैं 12% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल रिडीम करने वाला हूं, ठीक है, और नंबर कितने हैं, 10,000 एट द रेट 100 ईच, ठीक है। हमारे पास जनरल रिजर्व में मान लेते हैं कि भैया 4 लाख है, बैलेंस हम करेंगे फ्रेश इशू, बैलेंस हम करने वाले हैं दैट इज फ्रेश इशू, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, सबसे पहले तो हमें सीआरआर क्रिएट करना हो, तो सीआरआर क्रिएट करने के लिए हमारे पास मात्र 4 लाख ही है, और जबकि हमें सीआरआर कितना बना लेना चाहिए, हमने बोला कि इक्वल टू फेस वैल्यू बनाना चाहिए। तो हमारा प्रेफरेंस शेयर रिडम्पशन जो होगा फेस वैल्यू वो दस लाख रुपए का होगा। सर दस लाख रुपए कैसे, दस हज़ार इंटू में सौ, तो दस लाख का तो सीआरआर बनाना पॉसिबल ही नहीं है। हमारे पास रिजर्व में कितना है, हमारे पास सिर्फ चार लाख, तो चलो चार लाख का हमने सीआरआर बना लिया। तो अभी छः लाख रुपए की हमें इंतजाम करना है, तो छः लाख रुपए हमें क्या करना पड़ेगा, फ्रेश इशू। तो जनरल एंट्री क्या करेंगे, सबसे पहले general reserve to CRR, general reserve to CRR कितने रुपए, चार लाख, चार लाख। इसके बाद ठीक फ्रेश इशू करना है तो डायरेक्ट एंट्री कर सकते हो, bank to share application and allotment कर दो छः लाख। इसके बाद आप कर सकते हो share application to equity share capital, कितने हो गए, छः लाख और छः लाख, दस लाख का इंतजाम हो गया। अब भैया आ जाओ, बुला लो उनको, किसको बुला लिया, ट्वेल्व परसेंट टू कितने रुपए देने हैं सर, दस लाख देने हैं। अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर और टू बैंक एंट्री खत्म। अभी प्रीमियम वाले पार्ट नहीं किए वो करेंगे, दस लाख दस लाख प्रीमियम वाले के साथ पेमेंट वाली भी करेंगे। पहले यहाँ तक देखिए, अगर सिक्योरिटी प्रीमियम ना हुआ होए तो फ्री रिजर्व का अमाउंट से प्रीमियम ऑन रिडम्पशन सेटल कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री रिजर्व अगर सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं हुआ तो कर सकते हैं। सर एसपी सिर्फ प्रीमियम ऑन रिडम्पशन के लिए यूज होगा। बिल्कुल सिक्योरिटी प्रीमियम सिर्फ प्रीमियम ऑन रिडम्पशन के लिए यूज होगा, सीआरआर के लिए नहीं होता है ना, होता ना। बिल्कुल सही बोला आपने आ, प्रीतपाल ने। सर कॉर्पोरेट अकाउंटिंग में प्रेफरेंस शेयर की थ्योरी आ सकती है। अरे थ्योरी को छोड़ दीजिए, थ्योरी तो बहुत कम है, बाकी कंपनी लॉ में तो आएगी इसकी थ्योरी, ठीक है ना। बताइए कोई डाउट इसमें? तो आज की क्लास में पहले नोटिंग करो कितना हो गया।